Welcome back to the second part of this very special series जिसमें हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि vakri shani आपको लाइफ में कैसे रिजल्ट्स देते हैं। देखिए, vakri shani का मतलब है कि शनि retrograde हो गए। Retrograde का मतलब कि अर्थ चल रही है, सपोज करिए ऐसे, और अर्थ से आपको दिख रहा है कि शनि पीछे को चल रहे हैं। नॉर्मली शनि हमेशा ही सूर्य के सूर्य के ऐसे सीधा हर प्लेनेट ऐसे ही चल रहा है, बट क्योंकि अब अर्थ की स्पीड ज्यादा हो गई तो शनि आपको पीछे जाते हुए दिख रहे हैं। इसका मतलब शनि रेट्रोग्रेशन में आ गए। जब शनि रेट्रोग्रेशन में आपकी kundli के अंदर आ जाते हैं तो आपको कई एरियाज ऑफ लाइफ में ज्यादा स्ट्रगल्स देते हैं। देखिए, नॉर्मली सबको पता है कि शनि आपसे स्ट्रगल्स देते हैं, आपको लाइफ के अंदर आपसे मेहनत करवाते हैं। Vakri Shani on the other hand आपसे हजार गुना, दो हजार गुना ज्यादा मेहनत करवाते हैं उस एक एरिया ऑफ लाइफ में जिसको ये आपको सिखाने आए हैं इस जिंदगी में। कई एरियाज ऑफ लाइफ आपके ऐसे होते हैं जिसमें आपने प्रीवियस बर्थ्स में ध्यान नहीं दिया, तो उन चीजों पे आप ध्यान दें इस लाइफ में। ये, ये शनि, vakri shani का एक तरह से सिग्निफिकेंस मानी जाती है। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने 7th house से लेके 12th house तक डिस्कशन में कि vakri shani अगर 7वें घर में है तो कैसे रिजल्ट्स देंगे, और वहां से शुरू करके हम 12वें घर तक डिस्कशन करेंगे। इसकी प्रीवियस वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि फर्स्ट से सिक्स्थ हाउस से लेकर शनि कैसे रिजल्ट्स देते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं 7th house से। देखिए, जब शनि आपकी kundli में यहां पे 7th house में बैठ गए, retrograde हो गए, तो क्योंकि हम अब इससे दूसरा घर देख रहे हैं, यानी कि यहां पे देख रहे हैं, तो सबसे ज्यादा आपको इस एरिया ऑफ लाइफ में 8th house की सिग्निफिकेंस में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आने वाली है या फिर सबसे ज्यादा मेहनत करवाने वाले हैं। हो सकता है जो आपके इन लॉज हैं, क्योंकि 8th house से हम इन लॉज देखते हैं कि वो बहुत ही स्ट्रेंज तरीके के लोग हो, आपसे बेफजूल के पंगे लेते हो, मतलब अलग ही तरह के इन लॉज मिलते हैं ऐसे लोगों को। अगर 7th house में शनि है ना और retrograde पोजीशन में है, ये बहुत रिकमेंडेड है कि आप ज्वाइंट फैमिली में तो मत ही रहिए, आपको अलग रहना चाहिए, क्योंकि इन लॉज आपको एक तरह से बहुत ही टॉर्चर भी कर सकते हैं। दूसरी चीज, क्योंकि 8th house से हम हिडन चीजें भी देखते हैं, छुपी हुई चीजें भी देखते हैं, तो ये शनि, ये vakri shani 7th house में बैठ के आपको ऐसी हिडन प्रॉब्लम्स दे सकते हैं लाइफ में जो अपने आप लाइफ पार्टनर के साथ भी डिस्कस नहीं कर सकते, अपने पेरेंट्स के साथ भी डिस्कस नहीं कर सकते। ऐसी प्रॉब्लम्स आ गई जो आपको खुद भी छुपानी ही पड़ रही हैं, बहुत ही हिडन प्रॉब्लम्स। तो यहां पे 8th house की सिग्निफिकेंस के रिलेटेड शनि आपको बहुत ही एक तरह से टीचिंग्स देने आए हैं और आपको ये टीचिंग्स लेनी ही पड़ेंगी, वो भी हार्ड वे में। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट पोजीशन की तरफ। अगर शनि आपके 8th house में बैठे हैं vakri होके, तो देखिए अब ये इंपैक्ट डालेंगे आपके 9th house के ऊपर। 9th house का मतलब लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल।
लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल या फिर रिलीजियस व्यू पॉइंट्स जो आपके होते हैं बहुत ही स्ट्रेंज तरीके के होंगे। हो सकता है आप अलग ही तरीके से रिलीजन को मानते हो, हो सकता है आपकी जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल्स है उसकी वजह से आपको बहुत सफरिंग्स मिलती हो लाइफ के अंदर। आप कहीं पे घूमने गए, वहां पे आपको अलग ही टेंशन मिल गई, अलग ही चीजें होने लग गई जिससे आप फंस गए और उसको सॉल्व करते ही रह गए। तो नाइन्थ हाउस की सिग्निफिकेंस में लक भी आता है। इस केस में शनि आपका लक भी बहुत ही कम कर देंगे, आप बहुत अनलकी इंसान होंगे, लक आपको बहुत कम टाइम पे ही साथ देगा। और क्योंकि नाइन्थ हाउस से हम आपके गुरु भी देखते हैं, आपके सीनियर्स भी देखते हैं, तो हो सकता है आपको अलग ही तरह के गुरु मिले जो आप बहुत ही स्ट्रेंज गुरु, जो आपको एक तरह से लूटने में लग गए या फिर आपको अलग ही चीजों में डाल दिया, तो आपको थोड़ी सफरिंग मिलेगी इन पार्ट्स ऑफ लाइफ से रिलेटेड। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट पोजीशन की तरफ। अगर शनि अब नाइन्थ हाउस में बैठ गए, आपके वक्री हो गए, तो देखिए अब टेंथ हाउस की सिग्निफिकेंस में आपको सबसे ज्यादा सफरिंग मिलने वाली है। टेंथ हाउस मतलब आपके कैरियर का हाउस, आपके वर्क प्लेस का हाउस। अलग चीजें होंगी, बहुत ही यूनिक चीजें होंगी आपके वर्क प्लेस में, एकदम से आपको निकाल दिया, अलग अलग स्विच हो जा रही है, नई नई जॉब स्विच हो जा रही है, कहीं पे भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही। और वर्क से रिलेटेड ये आपको बहुत टॉर्चर भी करेगा और बहुत काम भी करवाएगा आपको वर्क के रिलेटेड, ताकि आप उस एरिया ऑफ लाइफ को ध्यान से सीखें। ऑन द अदर हैंड, जब नाइन्थ हाउस में vakri shani है ना, तो आप ऐसे बन जाते हैं कि आपको एक तरह से परफेक्ट काम पसंद होते हैं। तो क्योंकि आपको परफेक्शन पसंद है तो आप किसी फील्ड में घुसेंगे, वहां पे परफेक्शन नहीं हुई तो आप उसको स्विच कर देंगे। इस तरह की सफरिंग आपको मिलती रहती है। तो वर्क रिलेटेड आप एक तरह से बहुत ज्यादा मेहनत करेंगे और रिजल्ट्स बहुत ही मिनिमल मिलते हैं आपको। अब अपनी नेक्स्ट पोजीशन की तरफ चलते हैं। देखिए, शनि अगर वक्री होके आपके दसवें घर में बैठ गए तो आपके इलेवेंथ हाउस पे सबसे ज्यादा इंपैक्ट करेंगे। इलेवेंथ हाउस की सिग्निफिकेंस में क्या आता है, आपकी day to day income, regular income जो आपकी लाइफ में आ रही है इलेवेंथ हाउस से चेक करी जाती है। आप इस एरिया ऑफ लाइफ में आप सफर करेंगे, यानी कि आपकी रेगुलर इनकम बन ही नहीं पाएगी लाइफ में। हो सकता है कुछ आप ट्राई करें, एंड तक पहुंचे, और जब पैसे कमाने की बारी आ गई तब आपका वो प्रोजेक्ट ही बंद हो गया। तो एक तरह से रेगुलर इनकम के लिए आप एक तरह से सफर करेंगे लाइफ में। और इलेवेंथ हाउस से हम आपका एल्डर ब्रदर्स भी देखते हैं, तो कुछ ना कुछ बहुत स्ट्रेंज होगा आपके एल्डर ब्रदर के बारे में, या तो वो आपकी बिल्कुल ही हेल्प नहीं करेगा, अलग ही तरीके से बिहेवियर होगा आपके साथ। तो इलेवेंथ हाउस की सिग्निफिकेंस में क्या आ गया, आपके एल्डर ब्रदर आ गए, आपकी day to day daily income आ गई, तो इस मामले में आप सफरिंग करेंगे। अब अपनी नेक्स्ट पोजीशन की तरफ चलते हैं। देखिए, जब शनि retrograde होके इलेवेंथ हाउस में बैठ जाएं तो सबसे ज्यादा सफरिंग आपको twelfth house से रिलेशन में आएगी। twelfth house में आपकी हम सेक्स लाइफ देखते हैं, आपके बेड के प्लेजर्स देखते हैं। बहुत ही स्ट्रेंज तरीके का सेक्स लाइफ आपकी होगी, बहुत अलग ही तरीके की आपको सेक्स पसंद होगा फर्स्ट ऑफ ऑल। और साथ के साथ यहां से हम लॉसेस भी देखते हैं, ऐसे ऐसे लॉसेस आएंगे आपकी लाइफ में जो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते, आप सोच भी नहीं सकते थे कि इस वे से मेरा लॉस हो गया।
तो और फॉरेन लैंड्स में अगर आप चले गए, इलेवेंथ हाउस में vakri shani लेके फॉरेन लैंड्स में चले गए, वहां बहुत ज्यादा सफरिंग दे सकता है ये आपको, जेल टाइम तक भी दे सकता है आपको, फॉरेन लैंड्स में आइसोलेशन भी दे सकता है। अब हम अपनी आखिरी पोजीशन की तरफ चलते हैं कि अगर vakri shani आपकी kundli के अंदर 12th house में बैठ जाए, शनि यहां बैठ गए और वक्री होके बैठ गए, तो एज वी ऑल नो कि सबसे ज्यादा इंपैक्ट आपके फर्स्ट हाउस पे डलेगा। फर्स्ट हाउस से हम आपका कॉन्फिडेंस देखते हैं, आपकी पूरी बॉडी देखते हैं, कुछ ना कुछ बहुत स्ट्रेंज होगा आपके फिजिकल अपीयरेंस में, बहुत ही स्ट्रेंज चीज जिसके बारे में आप हमेशा, जिस वजह से आपको बहुत कम कॉन्फिडेंस होगा लाइफ के अंदर, आपका कॉन्फिडेंस बहुत ही लो रहेगा पूरी लाइफ टाइम, और आपको हमेशा ये लगता रहेगा कि मैं दूसरों को फेस नहीं कर सकता। और जो आपका थॉट प्रोसेस है ना, वो भी बहुत ही दूसरे लोगों से कंपैरिजन में बहुत ही अलग थॉट प्रोसेस होगा। तो आपकी ओवरऑल बीइंग पे, फर्स्ट हाउस पे ये शनि बहुत ही ज्यादा मेहनत करवाएगा आपको, और कुछ ना कुछ आपकी फिजिकल अपीयरेंस में भी एक तरह से स्ट्रेंज चीज देगा। तो हमने इस वीडियो में देखा कि शनि अगर retrograde है तो कई एरियाज ऑफ लाइफ में आपको एक्सट्रीम सफरिंग देता है, एक्सट्रीम सफरिंग। कई केसेस में यह भी देखा गया है कि जो शनि retrograde लेके बैठे होते हैं लोग, वो एक चीज के पीछे बहुत हद तक परफेक्शन तक जाते हैं, बट रिजल्ट उनको जीरो मिलते हैं। तो शनि retrograde अगर आपकी kundli में है, थोड़ी सी डिफिकल्ट पोजीशन है आपके लिए, और जिस हाउस में बैठा है उसका आपको अगला घर देखना चाहिए कि उस हाउस की सिग्निफिकेंस में मुझे मेहनत करनी पड़ रही है या नहीं करनी पड़ रही। आप अगर अपना खुद का चार्ट चेक करेंगे और शनि retrograde है, जहां शनि बैठा है उसका अगली पोजीशन चेक करिए, वहां पे आपको हंड्रेड परसेंट सफरिंग करने को मिल रही होगी इस जिंदगी में। आई होप आपको वीडियो से थोड़ी क्लैरिटी मिली होगी। धन्यवाद।